Hello friend, मैं हूं श्वेता, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल sweta kitchen में। तो आज हम बनाएंगे kaddu ki sabji। बहुत लोगों को kaddu ki sabji बहुत अच्छी लगती है, पर कुछ लोगों को kaddu ki sabji बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, वो बिल्कुल भी नहीं खाना पसंद करते हैं इस सब्ज़ी को। तो आज मैं जिस रेसिपी से आपको kaddu ki sabji बनाना बताऊंगी, अगर इस रेसिपी से आप kaddu ki sabji बनाते हैं तो यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगी और बहुत टेस्टी लगेगी आपको खाने में। और ये मैंने लगभग एक केजी का कद्दू लिया है। वैसे तो कद्दू को लेडीज़ कट नहीं करती हैं, जेंट्स को करना चाहिए, पर घर में कोई जेंट्स नहीं था फ्रेंड, मजबूरन में मुझे ही कद्दू को कट करना पड़ा। और ये देखिए मैं बड़े-बड़े पीसेस में इसको कट कर रही हूँ और मैंने छिलके नहीं छीले हैं, आप चाहें तो छिलके छील सकते हैं और बीज के पार्ट्स भी निकाल सकते हैं, पर मुझे छिलके के साथ और बीज के जो पार्ट्स होते हैं वो उनके साथ सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको भी बहुत पसंद आएगी। और यहाँ पे मैंने प्याज को कट कर लिया है और ये तेज़पत्ता, रेड चिली दो, थोड़ा सा सरसों का दाना और थोड़ा सा जीरा और ये छोटा इलायची और थोड़ा सा टुकड़ा दालचीनी का मैंने लिया है। आप चाहें तो ये खड़ा मसाला के जगह पे पचफोरन भी ले सकते हैं, बहुत लोग पचफोरन यूज़ करते हैं, तो मैंने ये खड़ा मसाला यूज़ किया है। और ये दो बड़े चम्मच मसाला है, इसमें धनिया, जीरा, ब्लैक पेपर, अदरक, लहसुन सारी चीज़ों को मैंने पीस लिया है। और यहाँ पे कढ़ाई में मैंने सरसों तेल लिया है, थोड़ा सा ज़्यादा मैं सरसों तेल यूज़ की हूँ क्योंकि हमें सब्जी को जो है सूखा बनाना है, ग्रेवी वाली मैं नहीं बना रही हूँ। और ये मैंने प्लेट में जो निकाल के रखा था मसाले को, वो मैं इसमें डाल के अच्छे से चटकने दी थी। उसके बाद कटा हुआ प्याज मैंने ऐड कर दिया है। बहुत लोग kaddu ki sabji में प्याज ऐड नहीं करते हैं, पर मैं ऐड करती हूँ क्योंकि kaddu ki sabji में प्याज ऐड करने से kaddu ki sabji और टेस्टी बनती है। आप लोग एक बार इस रेसिपी को ट्राई करिएगा ज़रूर, प्याज के साथ में आपको भी बहुत पसंद आएगी। और ये पिसा हुआ मसाला, हल्का सा नमक और थोड़ा सा हल्दी। हल्दी मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है क्योंकि कद्दू का जो कलर होता है फ्रेंड बहुत प्यारा सा होता है और ज़्यादा हल्दी वगैरह यूज़ नहीं होता है इसमें, पर मैंने थोड़ा सा ऐड किया है इसमें। और मसाला को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी कटा हुआ कद्दू को। आप चाहें तो पहले प्याज के साथ में कद्दू को भी भून सकते थे, पर मैं सबसे पहले मसाला को भूनी हूँ, उसके बाद इसमें कद्दू को ऐड की हूँ।
और ये देखिए कद्दू को मैंने ऐड करके अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब यहाँ पे आप चाहें तो इमली का पानी भी डाल सकते हैं खट्टा के लिए, और गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। चीनी के जगह पे मैंने गुड़ का यूज़ नहीं किया है, मैं यहाँ दो बड़े चम्मच चीनी ऐड की हूँ। और खट्टा के लिए मैंने इमली वगैरह यूज़ नहीं किया है, क्योंकि घर में कोई पसंद नहीं करता है, बहुत कम ही खाते हैं हम लोग इमली वगैरह, इसलिए मैंने खट्टा में कुछ भी यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो कर सकते हैं। और दो बड़े चम्मच चीनी ऐड कर दिया है बस, और ढक करके इसको अच्छे से पका ली हूँ मैं। और ये देखिए कितना टेस्टी सा सब्जी हमारा रेडी हो चुका है। और ये मैं दिखाती हूँ इसको, ये देखिए ये अच्छे से पक चुका है कद्दू। तो आप देख सकते हैं kaddu ki sabzi कितनी सुंदर लग रही है देखने में। और यहाँ पे मैं एक चौथाई चम्मच गरम मसाला ऐड की हूँ छोटा चम्मच से, और अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको। और हम इसको नहीं पकाएंगे क्योंकि कद्दू जो है हमारा अच्छे से पक चुका है और इसमें पानी भी नहीं है, क्योंकि हमने जो है कद्दू में बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है। तो अब मैं गैस को बंद कर दे रही हूँ और सब्जी को उतार दे रही हूँ नीचे। तो kaddu ki sabzi बहुत लोग नहीं पसंद करते हैं फ्रेंड, पर आप इस रेसिपी से एक बार kaddu ki sabzi बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो ये दाल चावल के साथ में kaddu ki sabzi आप सर्व करिए, बहुत टेस्टी लगती है। तो रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, और आप लोग भी एक बार इस रेसिपी को ट्राई करिए, आपको बहुत पसंद आएगी। और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। और sweta kitchen में आपको हर दिन न्यू न्यू रेसिपी देखने को मिलेगी। तो न्यू न्यू रेसिपी देखने के लिए sweta kitchen को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी ज़रूर प्रेस करिए, ताकि आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you for watching.